कैसा है मित्रो पूजा आज यहां राजभावन के अंदर राजपाल महावाईम के साथ भारते जन्ता पार्टी को छोड़ता सभी राजितित्तल कासिस्ट मंदल यहां आखर की मिला तो नीचे करो भाई यहां आए और आने के पीछे का जो कारण है वो यह है कि बिगद दिन आपने सुना कि माने उच न्याले के द्वारा राज के नियोजन निती को रद कर दिया गया और यह न्योजन निती पहली बार रद हुई है ऐसी बात नहीं है पूर में कई बार नियोजन निती उच न्याले के द्वारा रद किया गया है और बड़ा दुर्भाग है यहां के नौजवानों का जहां आज यह थार्ड ग्रेट रोजगार पाने में सफल हो रहे हैं इसको लेकर यहां के मूलवासी आदिवासियों के हद में जो हम लोगों ने नियोजन निती बनाया था उसको रद कर दिया गया लेकिन हमें इस बात की अंदेशा था कि पूर्व के उधारन को ध्यान में रख कर हम लोग आगे बड़ भी रहे थे कुछ ऐसी सक्तिया है इस राजिया जो एन के परकारें यहां के मूलवासी आदिवासियों के अधिकारों को छिनने का प्रयास कर रही है और आपको सुनकर आश्चर होगा कि इस उचन्याले में जिन लोगों ने अपनी आपती दर्च कराई थी लगबग 10 लोगों ने इसका सिकायत करता बने 20 लोग और 20 लोगों में एक को छोड़कर बाकि सभी 19 लोग दूसरे राजियों से वाकिप रहते थे और बड़ा दुर्भाग की बात है जहारखंड का नियोजन नीती से दूसरे राज के नौजवानों के और दूसरे राज के लोगों को बहुत पकलीफ हो रही है इसे लिए नवंबर माह में हम लोगों ने 1932 अधारित अस्थाने नीती और नियोजन नीती बनाने का बिधायक पास किया था OBC को 1737 आरक्षन देने का बिधायक भी पास किया था जो अनुमोदन के लिए राजपाल महुदय के पास पहुचा हुआ है और उसमें हम लोगों का ये भी निवेदन था और ये भी हम लोगों ने उस बिधायक में वर्णित किया है कि इसे नवी अनुसूची में डाला जाए ताकि यहाँ पर जिस तरीके से ये सडियंत्र होते हैं जो लोगों के यहाँ के मूलवासी आदिवासी के जो जो अधिकार है उसको मिल पाए आज उसी को जल्द से जल्द पारित करने के लिए हमने महामाहिम से आगरह किया ताकि हम केंदर सरकार के पास भी जा करके इसको जल्द से जल्द नौविय अनुसूची में सामील कर इस राज को संरक्षित और इस राज के नौजवानों का भविश संरक्षित करने का काम हो सके इसलिए आज इस संदर्म में हम लोग यहाँ इनके पास यह आविदर निविदन करने के लिए पहुँचे थे अर्टिकल 17 का उलंगन करने की बात कही गई है नियोजन निती को जो निरस्त किया गया है इसमें कहें कोई ऐसी नहीं बात नहीं है हम लोगों ने कोई आर्टिकल का यह नहीं किया और भी राज्यों में ब्यवस्थाएं हैसी है यहां थर्ट गेट के लिए लोग वहां के बच्चों को सीधे तोर पर प्राप्त होता है यह सिरफ यहां पर कुछ ऐसी गिरोश सक्रिये हैं जो नहीं चाहते हैं यहां के मुलवासी आदिवासीयों को रोजगार मिले नौक्रिया मिले लेकिन अभी यहीं पर चीज़ें रूकेंगी नहीं और हम अस्वस्थ करना चाहेंगे आप लोगों को आप लोगों के माध्यम से राज के नोजवानों को हमारा प्रयास है कि आपको आपका अधिकार मिले और जो नियुक्तियां है नियुक्तियों को ले करके यथा सकते कोई अल्टरनेटिव रास्ता हम लोग निकालने का तैयारी करेंगे और अभी इस नियोजन निति को ले के लगबग साथ लाग से अधीक बच्चों ने आवेदन भरा था आज वो बच्चे काफी निरास और मायूस है और हमें इनकी चिंता है और निश्चित रूप से उनके परती पूरा सदन और हम सरकार गंभीर है और इनके लिए क्या हम वेकल्पित तरीके से नियुक्ति प्रक्रिया प्रारम कर सकते हैं इस वर बहुत जल्द हम लोग नेने ले रहें लोगीर हम उनकी आपित पूरा वेकल्पित तरीके से घ्टिजशया चिंए प्रशी नियुक्ति नियुक्ति प्रप्राम कर सकते हैं इस रवादया कि एक पुपफ़ाएं।